हेई दोस्तों क्या आप आपके रियल्मी के स्मार्टपॉन को रूट करना चाहते हो लेकिन अगर आप पोई रूट नहीं कर पा रहे होगे तो दोस्तों आपको उसका रिजन बता देता हूं क्यूंकि उसका बूट लोडर जो होता है वो लॉक रहता है अगर आप भी आपके के डिवाइस को रूट करना चाहते हो तो आप पॉफेक्ली सही जगा पर आयों दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताएगे कि आप किस तरह से आपके रियल्मी के डिवाइस का जो बूट लोडर है उसे अनलोक कर पाओगे तो दोस्तों मैं आप सब का टेकनोलोजी को सेम फोलो करोगे तो आप किसी भी आपके रियल्मी के स्मार्ट फोन के डिवाइस को आप आसानी से अनलोक कर पाओगे उसके बूट लोडर को आप आसानी से अनलोक कर पाओगे तो दोस्तों आपको चले जाना है आपके फोन के सेटिंग में सेटिंग में जाने के बाद फोन में जाना है आपको जो बीट करके आएगा उसके आपको सेवन टुए टैप करना है यह तो फिर आपको बार ही मिल जाएगा डैवलोपर और नहीं मिलता है तो आपको चले जाना है बाद आपको टैप करके उसे अनेबल कर देना है यह सब कर देने के बाद आपको चले जाना है वहाँ पे चले जाना है वहाँ पे जाने के बाद आपको एक application अप्लिकेशन एपी के फाइल देखने को मिल जाएगा दोस्तों यह हरे एक फोन का सेमी रहेगा तो आपको सिंपली यह इंडेप्ट करके जो एप्लिकेशन है उसे डाउनलोड कर देना है और उसके बाद यहां पर स्टाट टेस्टिंग पे टैप करके उसे कंटिन्यू कर दे सब्सक्राइब करने के आपको चट्राइब यहां पर देखने अपर देखने मिल जाएं तक जाएगा पास्ट बोन में आ जाएगा उसके बाद आपको फोन को साइप पे रख देना है और आपको आ जाना है आपके लैप्टॉक या फिर लिनुक्स के लिए जो यह है उसे डाउनलोड कर देना है उसे डाउनलोड कर देने के बाद यहां पर यह जो फाइल है उसे डाउनलोड कर करने के बाद आपको सिंप्ली उसे अंजिप कर देना है एक जिप पर रहेगा को सिंपली आपको इसे एक पोल्डर लिखा हूआ देखने को मिल जाएगा प्लैक्टॉम् तुल्स टो करके आपको simply उस पे लॉंच कर देना है तो जैसे कि यहाँ पर हमारे अच्टॉप पर आचुका है प्लैक्टॉम टुल्स करके एक फॉल्डर रेडी हो चुका है तो हम यहाँ पे उसे पे लॉंच कर देते हैं दोस्तों यहाँ पे आपको अभी आपका जो फोन अ इड़ाइप कर देना है और आपको enter मार अब जैसे pivotizard करते इंटर आपको इंटरफेस ओपन हो जाएगा यहां पर आपको सिंप्ली पास्फूट डिवाइस स्ट टब करके डिकर तक कर देना क्या क्यों है आपको इस प्रस्पूट्वूद प्रप्रप्राइस ओनॉप जैसे फार्म स्रे gef करोगा और एंटर तो उसके कुछ एक-दो सेकेंद सबस्क्राइब आपके फोने वह नौट पे आपको unlocking के लिए आपको process मिल जाएगा तो यहां पे हम type कर देते हैं fastboot blessing unlock तो जैसे हम यहां पे enter करेगे वैसे हमारे phone में यह command run हो जाएगा उसके बद आपको आपके phone पे आजाना है पुम में आपको लिखा देखने को मिल जाएगा प्रेस वोल्यूम अप टो अनलोक बूट लोडर प्रेस वल्यूम डाउन टू कैंसल आपको वोल्यूम आपका बटन है उसे प्रेस कर देना है जैसे यहां आप सब्सक्राइब कर दोगे उसके बदके फोन में में सक्सेस्पुलि लिखा वडिखा भी ड्राइवर्स जो आते उसे बार डाउनलोड कर दीजिए अगर आप यह से डाउनलोड कर देगे तो आपका फोन आसानी से वन ट्राइब में ही आपके PC के साथ कनेक्ट हो जाएगा तो चलिए यहां पर हम बात में सिंप्ली यहां पर एक और कमांड रन कर देते हैं आपके जितने भी डॉक्युमेंट या जितने भी कोई भी फाइल रहेगी वह सभी निकल जाएगी रिमूब हो जाएगी तो मेक्शूर आप सबसे पहले आपके फोन में यह प्रोसेस करने से पहले आप सारा पैकप ले लिजेगा तो चलिए हम यहां पर फोन को कंप्लेट यहां udah करने से कर देते मतलब पूरा सेटव कर देता तो जैसा कि हम आप सेंप्छे क्लिए हमथा सीधे लेज के चलते में धिए सेटन्ग में सेटन्ग में जाने के बाद हम वापिस से यहाँ पर developer option को on करेगे about phone में जाने के बाद यहाँ पर बिल्द नंबर पर simply 7-8 बार टैप करेगे उसके बाद हमारे phone में जो developer option है वह अगेंस से open हो जाएगा तो चली अब हम यहाँ पर चले जाते additional setting में additional setting में जाने के के बाद आप जैसा कि यहां पर देख सकते तो थे के ओए एम अनलोकिंग को आपको करके अनेबल करना परता था लेकिन यहां के ओई एम लोकिंग जो रहेगा डेवलोपर ऑप्षन में वह completely hidden हो जाएगा मतलब के light हो जाएगा मतलब आपके फोन में यहाँ पे सक्सेस्फुली आप completely आप bootloader को unlock कर चुके हो यह यहाँ पर जैसा कि देख सकते हो तो इसी तरह से आपके फोन में message आ जाएगा तो दोस्तो इस तरह से आपके realme के smartphone के bootloader को unlock कर पाओगे दोस्तों हम अगले वीडियो में आपको बताएगे किस तरह से आपके realme के device कर रूट भी कर पाओगे उसका भी जो मैठर रहेगा वह अलग-अलग सभी डिवाइस के लिए अलग-अलग जो कि हम आपको आने वाले हमारे वीडियो में बताएगे आपको अगर यह बूट लोडर लॉक करने में अनलोक करने में कोई भी दिख्कत आ रहे हैं तो आप मुझे नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो मैं उसका आपको जल से जल रिप्लाइब करके आपको सॉल्यूशन देने की कोशिस करूगा आपको यह वीडियो कैसा लगा यह भी आप हमें नीचे कमेंट करके बता सकते हो और अगर अभी तक आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया तो अभी तुरण लाइक कर दिए और अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो नीचे जो सब्सक्रिप्शन का बटन है उसे प्रेस करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दिए साथी साथ बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दिए ताके हमारे आने वाले नए फ्यूचर वीडियो की आपको नोटिफिकेशन के द्वारा अलट मिलती रहे तो दूस्तो मैं मिलता हूं हमारे ऐसे अगले और भी एक्साइटिंग वीडियों में तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखेगा बबाई टेक केर